नमस्कार दोस्तों मैं राश कुमार मोरिया प्रकर इंडिया यूट्यूब मंच पे आपका स्वागत है यूपी की नौ बिधान सभा सीटों पर उपचुनाओ हो रहा है यह उपचुनाओ 2027 के लिए सेमी फाइनल बताया जा रहा है लेकिन मैं नहीं मानता कि जो उपचुनाओ जीतेगा वही 2027 जीतेगा मैं नहीं मानता अब समाजवादी पार्टी से बहुत बड़ी खबार आ चुकी है डाक्टर नवल किशोर शाक्य को ले करके डाक्टर नवल किशोर शाक्य 2024 के लोग सभा चुनाओ में फरुखा बास से चुनाओ लड़े माहज 2600 बोटों से हार गए या हरा दिया गया आप लोग कमेंट करके बताइएगा क्योंकि इन्होंने याचिका भी डाली हुई है याचिका पर सुनवाई भी चल रही है और बहुत सारे फ्राड की ख़बरे भी आई थी आप लोगोंने देखा होगा कि 2024 के लोग सभा चुनाओ में सबसे ज़्यादा फरुखा बास से रिपोल हुआ था फिर से चुनाओ हुआ था एकाद्दू जगांपर तो आप समझ सकते हैं अब समाजवादी पार्टी ने इनको बड़ा नेता बना दिया है बड़ा नेता का मतलब है कि सांसत भले नहीं है लेकिन पूरे प्रदेश में इनको लोग जानते हैं क्योंकि पूरे उत्तर प्रदेश में सबसे कम बोटों से हारने वाले डाक्टर नवल की सोरशाक्य है स्वामी प्रशाद मौरिया के पूर्व दामाद है जो संगमित्रा मौरिया का नाम करहल विधांसभा सीट पर चल रहा है इनसे साधी हुई थी पहले किसी कारण वस उनका तलाग हो गया इनका उनका अलग-अलग मामला है इनकी दुबारा साधी हो गई है दुबारा बच्चे भी है वो अलग भी से है लेकिन डाक्टर नवल की सोरशाक्य को लगातार पूरे प्रदेश की जनता मैं देश की जनता पर नहीं जाना चाहूँगा पूरे प्रदेश की जनता इनको जानती है पहचानती है करहल विधान सभा सीट पर दोस्तों दरसल मामला ए है कि समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया है तेज़ प्रताप यादों को वहाँ पर सबसे ज़्यादा एक लाग चाली सजार के करीब यादों सबसे ज़्यादों है दूसरे नंबर पर शाक क्या बादी है जिसको बीजेपी टिकट देने जा रही है चाहिए संग्वित्रा मौरिया को दे जाहिए बिनोस साक के को दे बीजेपी चुनाओ जीतेगी नहीं लेकिन बीजेपी इस सीट के जरी एक मैसेज देगी शाक के को टिकट दे करके कि हमने साक को टिकट दिया था और जीतना तो है नहीं आप सब जानते हैं लेकिन समाजबादी पार्टी जीतने के बावजूद मजबूती के बावजूद इस सीट पर शाक के मतदाताओं को साधने के लिए डाक्टर नवल किशोर शाक के को नामित कर दिया है प्रचार प्रशार के लिए कागया है कि ततकाल पहुँचिये और समाजबादी पार्टी के लिए प्रचार प्रशार करिये आने वाले समय में बिधान सभा का टिकट फिर मिल जाएगा इनको लोग सभा का टिकट फिर मिल जाएगा इनको डाक्टर नवल किसोर शाक्य और अखले स्यादों के बहुत अच्छे रिष्टे हैं बहुत अच्छे संबंद हैं और अखले स्यादो जी इनको बहुत मानते भी हैं तो आप मस सोचिए कि सपा करहल की जीत रही है सीट तो करहल में किसी साक्य को नहीं उतारेगी नवल किस और शाक्य के उतरने से बीजेपी को डेंट लगेगा भले बीजेपी साक्य प्रत्यासी क क्यों कील घूम घूम कर कहेंगे कि हमको हराया गया और दुनिया जानती है आप सब जानते हैं रात में क्या हुआ था लाट में लाठी चार्ज कहां हुआ था लाइट कहां गई थी तो डाक्टर नवल के सोर शाक्य एटा एटावा मैन पुरी फरुखाबाद उस इलाके में इनकी हार को खास कर उसी इलाके में नहीं मौरे साक्य सैनी कुसवा भाईया सब एक ही हैं कहीं पर मौरे लिखा जाता है जैसे पूरवांचल में मौरे लिखा जाता है मुंदेल खंड में कुसवा लिखा जाता है पश्च में उत्तर प्रदेश में सैनी लिखा जाता है और जो लिखा जाता है एटा इटावा मैं पुरी फरुखाबाद इधर आउला में भी मौरे लिखा जाता है तो कुल मिला करके ऐसा नहीं है कि समाजवादी पार्टी इस बोटर को छोड़ने के मोड में है यही बोटर है जो समाजवादी पार्टी के लिए बूश्टर का काम किया 2024 के लोग सभा के चुनाओं में यही बोटर है यही मेन बोटर है प्लस निशाद भी है पटेल भी है नाव जो जाती है जो दददस हजार पांच-पांच हजार हर विधान सभाओं में मौझूद है उसके अलामा प्रजापती, कुमार, लोहार मतलब सब लोगों ने बोड़ दे करके समाजवादी पार्टी को मजबूत किया है तो समाजवादी पार्टी ने इनको बड़ा नेता बनाने का फैसला कर लिया है हलाकि लोग सभा का चुनाओं हर गए तो हर गए आपकी जो भी राय हुआ आप अपनी राय देचिये, नमस्कार